Hello guys welcome back to another video guys आज मैं Vivo V29 Pro का कैमरा टेस्ट करने वाला हूं iPhone 14 के साथ में। V29 Pro latest launch phone है, तो इसका कैमरा की क्वालिटी को मेजर करने के लिए, कैमरा के इंप्रूवमेंट देखने के लिए मैंने साथ में रखा है iPhone 14 को। और देखते हैं कैमरा जो है इसका क्या इंप्रूव किया गया है पहले से V27 Pro से, क्योंकि इस बार इसमें ऐड किया गया 12 मेगापिक्सल का telephoto camera with 2x optical zoom के साथ में। तो इस बार जो तो देखते हैं क्या इंप्रूवमेंट किया गया पहले से डे लाइट में, normal portrait, selfie, low light, क्योंकि आईफोन का कैमरा तो ऑप्टिमाइज है, सब लोगों को पता है कि आईफोन का कैमरा जो काफी अच्छा काम करता है। और देखते हैं कि V29 Pro camera के लिए कैसा फोन है। हालांकि ये कोई रियल लाइफ कंपैरिजन नहीं है, बस मैंने iPhone 14 को इसलिए रखा हुआ है कि इसकी कैमरा की क्वालिटी मुझे मालूम पड़ सके, इसलिए। तो प्राइस के अकॉर्डिंग ये कैमरा कंपैरिजन बिल्कुल भी नहीं है, बस V29 Pro phone latest launch है, तो इसकी कैमरा की क्वालिटी को मेजर करने के लिए मैंने साथ में iPhone 14 रखा हुआ है। अब कैमरा स्पेक की बात करेंगे तो आईफोन में आपको मिलता है रियर साइड में डुअल कैमरा सेटअप, दोनों ही कैमरा 12 मेगापिक्सल की है, main and ultra wide, selfie मिलती है आपको 12 मेगापिक्सल की। वहीं आपको बात करेंगे V29 Pro की, इसमें कैमरा मिलता है रियर साइड में triple camera setup, main camera 50 megapixel का with OIS, 12 megapixel telephoto with 2x optical zoom and 8 megapixel ultra wide. तो इस बार जो है ना we series में आपको 2 मेगापिक्सल वाले जो फालतू के सेंसर ऐड किए जा रहे थे वो यहाँ पर हटा दिया गया है और सेल्फी आपको मिलती है 50 मेगापिक्सल की। तो देखते हैं कैमरा का क्या इंप्रूवमेंट किया गया पहले से, फोटोज में, वीडियोज में, डे लाइट में, नॉर्मल पोर्ट्रेट वगैरह। ओके, तो चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूं और आप फटाफट से क्या करो यार, आप फटाफट से वीडियो को लाइक करना शुरू करो, क्योंकि बहुत ज्यादा हार्ड वर्क लगता है गाइस इस फोन के कैमरा कैमरा बनाने में। हालांकि दोनों ही फोन मैंने बाय करके यहाँ पर मंगवाया है, कोई भी फोन स्पॉन्सर नहीं है, दोनों ही फोन मेरे पर्सनल खुद के हैं। तो जो भी मैं आपके सामने रिव्यू शेयर करूंगा वो आपको 100% जेन्युइन एंड ट्रू होंगे, 100% ऑनेस्ट होंगे। तो इस ऑनेस्ट रिव्यू के लिए एक लाइक तो बनता है और सब्सक्राइब फटाफट से कर देना। मन में कोई और सवाल तो you can DM on Instagram, link in description box. तो सबसे पहले मैं कुछ पिक्चर क्लिक करूंगा नेचर वाली, ताकि मुझे मालूम पड़ सके दोनों ही फोन की कलर एक्यूरेसी। आईफोन का तो मुझे पता है colour accuracy, colour balance, but यहाँ पर मैं टेस्ट कर रहा हूँ V29 Pro की कलर एक्यूरेसी, कलर की जो बैलेंस है वो कितने हद तक आपको नेचुरल कलर प्रोवाइड करता है। हालांकि इसमें नेचुरल कलर पिक्चर क्लिक करने के लिए एक, एक अलग से ऑप्शन भी दिया गया है नेचुरल कलर ऑन करने वाला फीचर, बट देखते हैं क्या डिफरेंस है।
तो ये सैंपल फोटो मैंने क्लिक किया है दोनों ही फ़ोन के प्राइमरी कैमरा से। यहाँ पर देखो सनलाइट बिल्कुल डायरेक्ट आ रही है। V29 Pro में नेचुरल कलर मोड ऑफ है, तो यहाँ पर देखोगे कलर थोड़े से ओवर सेचुरेट देख रहे हैं। वहीं आईफोन में तो एक ही मोड आपको देखने को मिलता है, आईफोन काफ़ी हद तक नेचुरल कलर प्रोवाइड करता है। अगेन यहाँ पर मैं नेचुरल कलर मोड ऑन किया V29 Pro में, तो देखो कि कलर दोनों की काफ़ी अच्छी निकल के आ रही है। दोनों की कलर जो है ऑलमोस्ट लगभग सिमिलर देखने को लग रहे हैं। अब डायरेक्ट सनलाइट आ रही तो डायरेक्ट सनलाइट में कलर थोड़े से आपको वार्म देखने को मिलते हैं दोनों ही फ़ोन, लेकिन जो डिटेल्स है वो दोनों ही फ़ोन में अच्छे से मेंटेन किया हुआ है। कलर थोड़े से काफ़ी हद तक यहाँ पर नेचुरल भी लग रहे हैं नेचुरल मोड ऑन करने के बाद अगेन V29 Pro में। अब यहाँ पर देखो सनलाइट बिल्कुल डायरेक्ट आ रही थी, तो iPhone 14 ने जो टी शर्ट का जो एक्चुअल रेड कलर है वो अच्छे से मेंटेन किया है। स्किन टोन भी काफ़ी हद तक नेचुरल है डायरेक्ट सनलाइट में। V29 Pro colour थोड़ा सा बूस्ट किया है। अगेन यहाँ पर ओवर सेचुरेट देख रहे हैं आपको जो मेरे टी शर्ट का जो कलर है आर्म की तरफ अगर नोटिस करोगे तो आर्म जो है आपको iPhone 14 में काफ़ी अच्छे से मेंटेन्ड है, ओवर कॉन्ट्रास्ट ही देखने को लग रहा है V29 Pro में। अगेन यहाँ पर भी देखोगे दोनों ही फ़ोन के जो मेरा फेस आया ना, यहाँ पर फेस दोनों ही पिक्चर में ओवर एक्सपोज हो रहे हैं। कलर का तो डिफरेंस है ही, लेकिन एक्सपोजर को भी यहाँ पर मेंटेन करने में दोनों ही फ़ोन कहीं ना कहीं स्ट्रगल करता है डायरेक्ट सनलाइट में। अब टी शर्ट का जो एक्चुअल कलर है वो आपको iPhone 14 ने अगेन यहाँ पर अच्छे से मेंटेन किया है। तो यहाँ पिक्चर काफ़ी अच्छी निकल के आ रही है, लेकिन एज कंपेयर टू यहाँ पर देखेंगे iPhone 14 थोड़ा सा यहाँ पर स्ट्रगल लगा है कलर के मामले में मुझे यहाँ पर वीवो। अब यहाँ पर देखो आईफोन में मिलता है मेन कैमरा, वीवो में मिलता है आपको पोर्ट्रेट के लिए टेलीफोटो कैमरा टू एक्स। तो बैकग्राउंड में जो डेप्थ ऑफ फील्ड है आपको दोनों ही फ़ोन में काफ़ी अच्छे से मेंटेन है, लेकिन अगेन यहाँ पर नोटिस करोगे जो मेरा आर्म है ना आपको iPhone 14 में आपको नेचुरल स्किन टोन देखने को लग रहा है, लेकिन वहीं वीवो के कलर भी थोड़े से आई प्लीजेंट है, कलर ज़्यादा थोड़े से बूस्ट कर रहे हैं, बट यहाँ पर डायरेक्ट सनलाइट नहीं आ रही, सनलाइट बिल्कुल भी साइडों वाले एरिया थे, तो कलर जो है लगभग थोड़े से दोनों ही फ़ोन की अच्छे से मेंटेन किया हुआ है। एयर डिडक्शन दोनों ही फ़ोन का प्रॉपर है, लेकिन यहाँ पर जो टेलीफोटो कैमरा थोड़ा सा मुझे बेटर लगा आईफोन के कंपैरिजन में। अगेन यहाँ पर देखो iPhone 14 में अगेन मेरा यहाँ पर जो चिक्स है, मेरा फेस है ओवर एक्सपोज हो रहा है डायरेक्ट सनलाइट में, और V29 Pro का ओवर कॉन्ट्रास्ट होने की वजह से जो मेरा आइज़ है ना वो बिल्कुल भी ब्लैक हो गया, कुछ भी दिखाई नहीं पड़ा, जो मेरा डार्क सर्कल है कुछ भी दिखाई यहाँ पर नहीं हो रहे हैं। आर्म की तरफ अगर नोटिस करोगे तो जो मेरा हैंड है ना वो भी यहाँ पर iPhone 14 में बेटर मेंटेन्ड है। और V29 Pro direct sunlight में थोड़ा सा मुझे इस बार स्ट्रगल लगा, आई होप कि अपडेट देकर फिक्स किया जाए। अगेन यहाँ पर भी नोटिस करोगे iPhone 14 मेन कैमरा से, V29 Pro telephoto camera से, तो यहाँ पर देखो टेलीफोटो कैमरा का कमाल आपको अच्छा देखने को लग रहा है V29 Pro में। जो मेरे फेस के एक्चुअल स्किन टोन है वो आपको वीवो ने अच्छे से मेंटेन किया, आईफोन थोड़ा सा यहाँ पर ओवर कॉन्ट्रास्ट से पिक्चर निकाल के दे रहा है। तो यहाँ पर जो है कहीं कहीं पे आपको वीवो ने अच्छे से काम करता हुआ दिख रहा है, खासकर पोर्ट्रेट मोड में थोड़े से वो यहाँ पर डिफरेंस देखने को लग रहे हैं, हो सकता है कि अपडेट देकर उसको फिक्स किया जाए। अब ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ दोनों फ़ोन के फ्रंट कैमरा से ten eighty P sixty F P S पे। दोनों फ़ोन के फ्रंट कैमरा से आप फोर के वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो सिक्सटी एफ पी एस तक। आईफोन में जो है मेरा फेस पूरा का पूरा ओवर एक्सपोज हो रहा है, लेकिन जो एक्चुअल टी शर्ट के जो कलर है वो आपको iPhone 14 ने मेंटेन किए हैं। वीवो में कलर थोड़े से सॉफ्ट है, कलर थोड़े से यहाँ पर ओवर फेडेड हो आपको देखने को लग रहे हैं। स्किन टोन जो है आईफोन में थोड़े से यहाँ पर, अ, वार्म देख रहे हैं, वहीं वीवो में थोड़े से यहाँ पर कूल टोन देख रहे हैं, बट वीवो का स्किन टोन काफ़ी अच्छा मुझे लग रहा है। आई प्लीजेंट कलर है थोड़े से आपको वीवो में, ओके, बट आईफोन में थोड़े से यहाँ पर प्रॉब्लम दिख रहे हैं, डायरेक्ट सनलाइट में ओवर एक्सपोज हो रहा है मेरा फेस यहाँ पर अगेन। तो iOS 17 का अपडेट हो सकता है कि इसको आने के बाद फिक्स किया जाए। यहाँ पर स्काई के कलर भी थोड़े से बूस्टेड है आईफोन में, फिलर्स थोड़े नोटिस कर रहे हैं मैं आपको V, V29 Pro में। बाकी के वीडियो क्वालिटी दोनों फ़ोन की मुझे अच्छी लगी है। अब ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ दोनों फ़ोन के रियर कैमरा से ten eighty P sixty F P S पे। कलर थोड़े नेचुरल है, थोड़े ओवर कॉन्ट्रास्ट ही iPhone 14 में, वीवो में थोड़े से कलर बूस्टेड है। स्टेबलाइजेशन तो है दोनों फ़ोन का बेटर है, आपको दोनों फ़ोन में OIS देखने को मिलता है।
अब ये भी वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ सेमी कंडीशन में, बट यहाँ पर मैं सिंपल सा चेक कर रहा हूँ वीडियो में जिटरिंग और लैग। तो यहाँ पर देखो जिटरिंग और लैग दोनों ही फोन में नहीं है, लेकिन जो एक्चुअल टी शर्ट के जो कलर है वो iPhone 14 ने मेंटेन किया है। स्काई में कलर थोड़े से बूस्टेड हैं, बट एक्चुअल टी शर्ट वो आपको iPhone 14 में दिख रहा है डायरेक्ट सनलाइट में। वीवो में कलर थोड़े से अच्छे हैं, बट कलर थोड़े से सॉफ्ट आए, स्किन टोन भी थोड़े से यहाँ पर सॉफ्ट देखने को लग रहे हैं। अब ये वाला सेल्फी मैंने क्लिक किया है दोनों फ़ोन के फ्रंट कैमरा से डायरेक्ट सनलाइट में। आप नोटिस कर सकते हो वीवो के कलर थोड़े सॉफ्ट है, आईफोन के कलर थोड़े से वार्म है डायरेक्ट सनलाइट में। जो एक्चुअल टी शर्ट है वो आपको iPhone 14 ने बेटर मेंटेन किया है। बैकग्राउंड में जो आप नोटिस करोगे स्काई के जो कलर है वो आपको iPhone 14 में थोड़े से बूस्टेड है, वीवो में थोड़े से अंडर पोज हैं, बट नेचुरल आपको देखने को लग रहे हैं। अगेन यहाँ पर भी नोटिस करोगे दोनों फ़ोन की पिक्चर तो काफ़ी अच्छी आई है, कलर काफ़ी हद तक यहाँ पर नेचुरल है। वीवो में जो है थोड़े से कलर हल्के से फेड होते हैं, थोड़े से रेड होते हैं, बट आई प्लीजेंट कलर आते हैं पिक्चर में। डिटेल्स वगैरह कहीं भी कुछ आपको कमी देखने को नहीं मिलेगी इस बार। तो सेल्फी में जो है मुझे Vivo V29 Pro थोड़ा सा बेटर निकल के आया है, क्योंकि कभी कभी आपको सेल्फी में iPhone 14 जो है ओवर एक्सपोज होता हुआ दिखता था यहाँ पर चीक में। अभी भी यहाँ पर नोटिस करोगे जो मेरा चिक है ना आपको थोड़े थोड़े ओवर एक्सपोज हो रहे हैं यहाँ पर iPhone 14 में। तो यहाँ पर V29 में बट आके नोटिस करोगे आप कि जो मेरा लिप्स है ना वो आपको थोड़े से पिंक दिख रहे हैं, स्किन टोन थोड़े नेचुरल भी मुझे देखने को नहीं लग रहे। और अगेन जो है मेरा टी शर्ट है वो भी थोड़े से कलर फेड हो रहे हैं, बट आपका ये पर्सनल चॉइस है आपको कौन सा कलर पसंद होता है। अब यहाँ पर सनलाइट बिल्कुल डायरेक्ट नहीं आ रही थी। अगेन यहाँ पर नोटिस करोगे iPhone 14 में कलर थोड़े से बेटर मेंटेन, थोड़े से नेचुरल देखने को लग रहे हैं। V29 में अगर कलर थोड़े तो जो यहाँ पर वाइट बैलेंस थोड़े से चेंज है, बट यहाँ पर ये आपका पर्सनल चॉइस है। सेल्फी मुझे काफ़ी अच्छी लगी। सब लोगों को कुछ, किसी लोगों को नेचुरल कलर पसंद है, किसी को थोड़े से बूस्टेड, किसी को आई प्लीजेंट कलर पसंद है। ये आप लोगों का पर्सनल चॉइस है, मैं ब्लेम बिल्कुल भी नहीं करूँगा। V29 Pro के फ्रंट कैमरा आपको मिलता है टू एक्स मोड। सेल्फी में भी आपको जो आपको ऑप्टिकल नहीं है, बट फिर भी यहाँ पर देखोगे डिटेल्स काफ़ी अच्छी निकल के आई है। आईफोन में आपको मिलता है वन एक्स, टू एक्स मोड कभी कभी आपको अच्छा यहाँ पर निकाल के देता है, आपको डिटेल से बेटर निकाल के देता है। एज रिडक्शन प्रॉपर यहाँ पर मेंटेन किया जा रहा है। तो two X mode V twenty nine and nine pro दोनों में आपको देखने को मिलता है। अब अल्ट्रा वाइड शॉट की यहाँ बात करेंगे, दोनों पिक्चर्स मैंने क्लिक किया है। आईफोन में twelve megapixel ultra wide and V twenty nine pro में eight megapixel ultra wide. But sky के जो एक्चुअल कलर है वो आपको V29 Pro में अच्छे से मेंटेन किया है। आईफोन थोड़े से बूस्ट करता है स्काई के कलर, बट जो मेरे रूफ है ना, जो आपको जो टेरेस है उसका जो कलर दिख रहा है वो आपको iPhone 14 ने बेटर मेंटेन किया है। वीवो में थोड़े से वार्म आए हैं। अगर यहाँ पर देखो जो वीवो के कलर थोड़े से सॉफ्ट हैं, बट कलर काफ़ी अच्छी आई है दोनों ही फ़ोन की, मैं ब्लेम नहीं करूँगा। तो अल्ट्रा वाइड कैमरा भी मुझे वीवो काफ़ी अच्छा लगा है। डे लाइट में मुझे कोई भी ब्लेम यहाँ पर देखने को नहीं लगा। अल्ट्रा वाइड में काफ़ी हद तक नेचुरल पिक्चर प्रोवाइड भी करता है अल्ट्रा वाइड में। जैसे यहाँ पर अब नोटिस कर सकते हो आप iPhone 14 थोड़े से कलर बूस्ट करता है स्काई के।
तो गाइज अगर आप कोई भी फ़ोन ऑनलाइन से बाई करना चाहते हो तो उसके लिए आपको इसका प्राइस चेक करना काफ़ी ज़रूरी है, किस टाइम पे प्राइस कितना ड्रॉप हुआ था और आने वाले टाइम में कितना प्राइस ड्रॉप हो सकता है। उसके लिए जो है आपको मैं एक एक्सटेंशन बता रहा हूँ जो काफ़ी आपकी यूजफुल रहेंगे। तो बाय हटके का एक क्रोम एक्सटेंशन मिलेगा आपको, उससे आप चेक कर सकते हो। उसके लिए सिंपल सा कुछ नहीं करना है, आपको नीचे आना है मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और यहाँ पे आपको एक लिंक मिल जाएगा। इस लिंक पे क्लिक करके आप बाय हटके का गूगल एक्सटेंशन अपने पीसी में ऐड कर सकते हो और यहाँ से कहीं भी आप फोन का प्राइस चेक करो। सपोज that यहाँ से मैं चेक करता हूँ iPhone 13 का प्राइस, तो iPhone 13 का प्राइस लास्ट डेज में कितने ड्रॉप हुए थे वो सारे के सारे यहाँ पर जो है आप जैसे ही ग्राफ पे क्लिक करोगे वो सारे के सारे यहाँ पर ग्राफ शो हो जाएंगे कितना प्राइस ड्रॉप हुआ था और आने वाले टाइम में कितना प्राइस ड्रॉप हो सकता है। तो मिनिमम प्राइस जो कितना ड्रॉप हुआ था उसके अकॉर्डिंग जो है आप, आप सही फोन बाई कर सकते हो सही प्राइस पे। ओके, तो ये आपके लिए काफी यूजफुल रहेगी। बिल्कुल कुछ नहीं करना, सिंपल सा सिर्फ एक बार इसको ऐड कर लेना है अपने डेस्कटॉप पे। बाकी का कहीं भी प्राइस चेक करो, फ्लिपकार्ट पे, अमेजॉन पे, मिंत्रा पे, कहीं भी चेक करो, आप कोई भी चीज आप यहाँ से चेक करो, सारे के सारे प्राइस इजीली यहाँ तरीके से आप ग्राफ पे क्लिक करके चेक। तो इसको फटाफट से ऐड कर लो, काफी यूजफुल रहेगा आपके लिए।
तो चलिए अब मैं बढ़ता हूँ लो लाइट की तरफ, देखते हैं कि लो लाइट में कैसा है परफॉर्मेंस। आईफोन का तो लो लाइट काफी खतरनाक होता है, बट यहाँ पर देखते हैं क्या इंप्रूवमेंट किया गया।
अब यहाँ पर नाइट मोड ऑफ है तो आप देखोगे V29 Pro थोड़े से कलर को ऑटो शिफ्ट करता है। नाइट मोड ऑन होने के बाद भी यहाँ पर देखोगे V29 Pro में कलर जो है थोड़े से ऑटोमेटिक नाइट शिफ्ट लेता है। वहीं iPhone 14 में कलर आपको बिल्कुल आपको रियल देख रहे हैं, मतलब कि लाइटिंग कंडीशन जैसा था वैसा ही कलर आपको यहाँ पर निकाल के दे रहा है। अब यहाँ पर देखो नाइट मोड मैंने ऑन किया तो iPhone 14 के जो कलर है, जो मेरे ग्रास है ना, वो आपको नेचुरल देखने को लग रहे हैं। वहीं थोड़े से ओवर एक्सपोज भी हो रहे हैं कहीं कहीं V29 Pro की इमेज, बट एक्सपोजर को देखोगे कहीं कहीं पे आपको अच्छे से मेंटेन किया हुआ है, पिक्चर काफ़ी वेल एक्सपोज भी आई है। इस प्राइस रेंज में काफ़ी खतरनाक नाइट मोड निकाल के दे रहा है आपको V29 Pro। मैंने यहाँ पर एक बिल्कुल भी बिलीव नहीं किया था कि मतलब कि ऐसा कुछ हो सकता था, ओके। लेकिन यहाँ पर देख पा रहे हो कि iPhone 14 को टक्कर दे रहा है भाई नाइट मोड इस प्राइस रेंज का कैमरा। कलर थोड़े से यहाँ पर हल्के से यहाँ पर बूस्ट कर रहे हैं, बट अगेन यहाँ पर कलर काफ़ी अच्छी आई है। यहाँ पर देखो नाइट मोड अगेन यहाँ पर ऑफ है, बट फिर भी देखोगे दोनों ही फोन जो है एक्सट्रीम लो लाइट में नाइट मोड ऑफ करने के बाद जहाँ पर दोनों ही फोन के पिक्चर बिल्कुल भी एक्सपोज नहीं है। iPhone 14 के कलर थोड़े से बेकार देखने को लग रहे हैं। नाइट मोड ऑन करने के बाद देखो iPhone 14 की जो स्क्रीन टोन है वो आपको नेचुरल देखने को लग रहा है। V29 Pro के कलर थोड़े से ओवर एक्सपोज भी आए हैं यहाँ पर, लेकिन बट यहाँ पर खतरनाक कलर आपको नोटिस किया, ओके। कलर जो है आपको बिल्कुल भी अच्छे निकाल के दिए हैं। यहाँ पर भी देखोगे नाइट मोड ऑन करने के बाद एकदम एक्सट्रीम लो लाइट थी, बिल्कुल भी कुछ दिखाई नहीं पड़ती है कि नॉर्मल आइज से, बट फिर भी देखोगे iPhone 14 थोड़े से यहाँ पर अच्छे कलर प्रोवाइड। फ्रंट कैमरा का नाइट मोड मुझे iPhone 14 का बेटर लगा है।
V29 Pro का कैमरा जो गाइस यहाँ पर खराब नहीं है, अकॉर्डिंग टू प्राइस आपको इस बार टेलीफोटो कैमरा दिया गया 40,000 में, क्योंकि इसका कैमरा के अलावा डिस्प्ले, बैटरी सब कुछ आपको अच्छे देखने को मिलते हैं, प्रोसेसर भी आपको अच्छा देखने को मिलता है। तो प्राइस को देखते हुए मुझे कैमरा काफी अच्छा लगा है। तो गाइस ये था आज का पूरा कंपैरिजन। I hope कि मैंने सारा टॉपिक इस वीडियो में कवर कर दिए होंगे, बट फिर भी कुछ मिस हो गया तो इंस्टाग्राम मुझे डीएम कर सकते हो, लिंक मिल जाएगा उसका आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और कमेंट में आप अपना एक फीडबैक भी शेयर कर सकते हो कि इस फोन का कैमरा कंपेरिजन आपको कैसा लगा। तो चलिए मिलता हूं मैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।